नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस एपिसोड में। दोस्तों, आज हाजिर हूँ kenneth anderson की एक और एक्साइटिंग स्टोरी के साथ, जिसका नाम है from Mauler to Man-Eater. यानी कि ये जो टाइगर था, इसकी विशेषता ये थी कि पहले Mauler था, लोगों को घायल करता था, अपने पिछले पैरों पे खड़े होके अगले पंजों से उनको नोचता था या अपने पंजे के प्रहार से उन्हें मारता था। उसके बाद वो उन्हें लेके जाता था, फिर खाता था। तो एक स्ट्रेंज बिहेवियर था इस टाइगर का, इस Man-Eater का। तो दोस्तों, इस स्टोरी में हम जानेंगे कि आखिर वो टाइगर ऐसा क्यों करता था, उसके पीछे कारण क्या था, क्या वास्तव में ऐसा करता भी था या नहीं, अगर करता था तो उसके लिए प्रूफ क्या-क्या थे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आपको स्टोरी पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, अपने कमेंट्स दीजिए और स्टोरी को शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जो इस तरह की स्टोरी सुनना पसंद करते हों। और अगर आप इस चैनल में नए हों तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं स्टोरी अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों, ये स्टोरी है एक ऐसे टाइगर की जो Mauler था, यानी कि अपने विक्टिम को पंजों से मारता था बजाय अपने दांतों में दबा के। तो ये मिस्ट्री बनी हुई थी लोगों में कि आखिर वो ऐसा क्यों करता था। एंडरसन ने भी इस चीज़ को फाइंड आउट करने की कोशिश की शुरू में। जब उन्होंने इन विक्टिम्स को देखा था जिनको इस टाइगर ने मारा था, तो उन्होंने पाया कि विक्टिम को खाने में टाइगर को कोई दिक्कत नहीं है, या उसकी बॉडी में खाते वक्त जो निशान बने हैं, उसके दांतों के जो निशान बने हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके कोई दांत टूटे हुए नहीं है, उसके जॉज भी कोई डिसफिगर नहीं है, तो आखिर वो ऐसा क्यों करता है। तो दोस्तों, ये कहानी है राजनगर की, जहाँ पर इसने एक विक्टिम को मारा जो कि गायों को, मवेशियों को जंगल में चराता था। लड़का था सोलह सत्रह साल का, उसे मार के टाइगर लेके गया। तो शुरू में जब लोगों ने देखा, जो भी रिमेन्स मिले विक्टिम के, उसमें उसे नाखून के निशान थे, अगले पंजों के निशान थे, जिससे उन्हें ये लगा कि ये Mauler है। तो शुरू में इसका नाम Mauler ऑफ राजनगर कहा गया था। शुरू में इसका जो ऑपरेशन था वो राजनगर के एरिया में था। उसके बाद जो इसका ऑपरेशन था वो नॉर्थ के एरिया में फैला और वो कावेरी तक आया, जो करीब कई सौ मील आगे तक था। और उस एरिया में भी जिन लोगों को इसने मारा था, उनकी बॉडी के जो पार्ट्स रिकवर हुए थे उसमें इसके नाखूनों के निशान मिले थे। और कई बार ऐसा हुआ कि जब इसने अटैक किया, कुछ लोग पेड़ में चढ़ गए थे और पेड़ से उन्होंने इसके अटैक को देखा था कि ये अपने पिछले पैरों पे खड़े होके अगले पंजों से विक्टिम पर अटैक करता था और अपने पंजे के ब्लो से उसे मारता था, उसके बाद उसे ले जाता था। तो एंडरसन के बेटे डोनाल्ड ने दो बार इसको मारने की कोशिश की। तो पहली बार वो पेगेपेलियम, जो कि एक छोटा हेमलेट था, छोटा गांव था जंगल में, उसके पास में इसको मारने के लिए बैठे थे। और दूसरी दफ़ा ये लोकनहल्ली और बेलूर के बीच का जो एरिया, जिसको लास्ट स्टोरी में विंडी वैली के नाम से जाना गया था, उस एरिया में भी एंडरसन के बेटे डोनाल्ड इसको मारने के लिए बैठे हुए थे। और उन्होंने जिन विक्टिम्स को इसने मारा था, ह्यूमन बीइंग को, उनके रिश्तेदारों से, माँ बाप से बड़ी रिक्वेस्ट की थी कि वो विक्टिम को रहने दें और पास में वो बैठ के इंतज़ार करेंगे इस Man-Eater का। लोग बड़ी बेमन से उन मरे हुए लोगों की लाश को वहाँ पर छोड़ने के लिए तैयार हुए, लेकिन उसके बावजूद भी डोनाल्ड को इसकी सफलता नहीं मिली। तो जब ये घटनाएं हो रही थी तो एक खबर धीरे धीरे पहुंच रही थी, लेकिन रेगुलर नहीं थी। कभी महीने, दो महीने, तीन महीने में अखबारों में आ जाती थी। एंडरसन और उनके बेटे डोनाल्ड अखबारों को छानते रहते थे कि कहीं इसकी खबर मिले, क्योंकि इसके बारे में वो पहले सुन चुके थे और इसको मारने की कोशिश कर चुके थे, नहीं मरा था। तो उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये बात थी कि ये Man-Eater अभी एक्टिव है और जब तक एक्टिव है ये, जब तक ज़िंदा है, तब तक ये किसी न किसी इलाके में लोगों को मारता रहेगा। लिहाजा वो बड़े जिज्ञासावश अखबारों को छानते रहते कि कहीं ना कहीं इसके बारे में उनको कोई खबर मिले, ताकि उन्हें अगर मौका मिले तो वो इसको मारने के लिए जाएं। इसके बाद उन्हें दो डेफिनेट इस टाइगर की अटैक के बारे में खबर मिली। पहले केस में एक महिला जो कि काफ़ी उम्र की थी, उसको इस टाइगर ने मारा और मार के लेके गया। और दूसरे केस में एक व्यक्ति जो कि जंगल में अपने मवेशियों को चरा रहा था, उस पर इस टाइगर ने अटैक किया। ये व्यक्ति जो दूसरा व्यक्ति था, ये मरा नहीं था, ये बच गया था। हुआ यूँ था कि अपने भैंसों के, मवेशियों के झुंड के बीच में था, तो उसने देखा एक झाड़ी से निकल के एक टाइगर ने उस पर हमला कर दिया। और हमला करते हुए उसने देखा था, उसने टाइगर को झाड़ी से निकलते हुए देखा था। तो जब वो आ रहा था तो उसके हाथ में एक डंडा था, उस डंडे से इसने अपने आगे उसे डंडे को हिलाया, अपने आप को बचाने की कोशिश की या टाइगर को फ्राइटन करने की कोशिश की, लेकिन टाइगर ने फिर भी इस पर अटैक कर ही दिया।
अब उसके पास जो मवेशियों का झुंड था उसमें पांच भैंसें थीं। तो अक्सर जंगल में ऐसा होता था, या आज भी अगर आप देखें साउथ अफ्रीकन सफारी में भैंसों के झुंड बड़े-बड़े टाइगर्स, लायंस को भगा देते हैं। तो यहाँ पर भी वही हुआ, जो मवेशियों का झुंड था इस व्यक्ति का, उसमें पांच भैंसें थीं। उन्होंने जब देखा टाइगर का अटैक अपने मालिक पर, तो उन पांचों ने एक साथ इस टाइगर पर हमला बोल दिया। वो पांचों का हमला देख के इसकी हिम्मत छूट गई और ये भाग गया वहाँ से। यह व्यक्ति जैसे तैसे उस अपने झुंड के साथ वापस लौटा अपने गांव में, और वहाँ पर और लोगों ने इसकी सहायता की, मरहम पट्टी की और फिर यह ठीक हो गया। जिस जगह दूसरी घटना हुई थी उस हेमलेट का नाम था आलमबाड़ी। उस इलाके से एंडरसन और उनके बेटे डोनाल्ड वाकिफ़ थे। तो दोनों ने प्लान बनाया कि ये मौका है कि हमें इस Man-Eater को मारना चाहिए। तो इसी बीच उन्हें वहाँ एक जगह थी जिसका नाम था बेजा हाई, वहाँ से फ्रिक्वेंट लोगों के मारे जाने की या घायल होने की खबरें आने लगी। तो एंडरसन के बेटे डोनाल्ड ने निश्चय किया कि यहाँ से अब जल्दी जाना होगा, सिर्फ प्लानिंग करने से ही काम नहीं चलेगा। लिहाजा डोनाल्ड ने एग्री किया कि वो इस टाइगर को मारने के लिए जाएंगे। सारी तैयारी की और उन्होंने अपनी पुरानी गाड़ी, जो बेशक पुरानी थी लेकिन डोनाल्ड कहते हैं कि उनके लिए बहुत भरोसेमंद थी। जब भी वो जंगल में जाते थे, चाहे ट्रैकिंग के लिए जाएं, चाहे सफारी के लिए जाएं, चाहे tiger hunting के लिए जाएं, चाहे कैंपिंग के लिए जाएं, वो अपनी इस पुराने भरोसेमंद गाड़ी को ले जाते थे। इस बार भी उसी को लेके गए। गाड़ी को लेके वो एक जगह पहुँचे जिस जगह का नाम था पेन्नाग्राम। वहाँ पर एंडरसन का एक पुरानी सहयोगी रहता था जिसका नाम था रंगा। तो दोनों ने निश्चय किया था कि वो रंगा को साथ में लेके जाएंगे। उसके बाद कुछ दूसरी जगह वो गाड़ी को लेके गए जिस जगह का नाम था मुट्टूर। वहाँ से उन्होंने एंडरसन के एक पुराने सहयोगी जिसका नाम था बायरा, जो कि एक जंगल मैन ही था, उसको भी डोनाल्ड ने साथ में लिया। डोनाल्ड कहते थे कि ये आवश्यक है कि इन दो लोग जो कि इस इलाके से बहुत वाकिफ़ हैं, उसके अलावा जंगल का भी बहुत नॉलेज रखते हैं। रंगा के कंपैरिजन में बायरा को जंगल का बहुत ज्ञान है। हालांकि अब वो उम्र दराज हो गया है, लेकिन उसके बावजूद भी जंगल की बहुत ज़्यादा नॉलेज उसके अंदर है और उसको इस तरह की एक्सपीडिशन में ले जाना बहुत फ़ायदेमंद रहेगा किसी भी शिकारी के लिए। लिहाजा रंगा, बायरा और डोनाल्ड तीनों जने चल पड़े बेजा हाई की ओर।
वहाँ से गाड़ी लेके वो एक ऐसी जगह पहुँचे जहाँ पर एक कैंपिंग जगह एंडरसन ने पहले से खरीदी हुई थी। वहाँ पर एक हट भी बनी हुई थी। वहाँ पर उन्होंने अपनी गाड़ी पार्क की। वहाँ से उनका रास्ता पैदल था। तो तीनों जनों ने अपना सामान डिस्ट्रीब्यूट किया और अपना सामान पीठ पे लगा के चल पड़े पैदल। डोनाल्ड कहते हैं कि बहुत खड़ी चढ़ाई थी और आगे करीब दस मील उन्हें पैदल चलना था और चलते चलते वो पसीनों पसीन हो गए और रास्ते में वो जब चल रहे थे तो एक जगह वो एक हाथियों के झुंड के पास में पहुंच गए। कई बड़ी शांति से उस गर्मी में पेड़ों की छाया में हाथी का झुंड आराम कर रहा था, छाया का आनंद ले रहा था। तो जब वो लोग वहाँ पहुँचे तो अचानक उनको इनकी गंध आ गई। तो जैसी गंध आई तो डोनाल्ड कहते हैं कि ऐसा लगा कि जैसे कि आसमान टूट पड़ा हो। अचानक उसमें जितने भी हाथी थे, हथनियाँ थी, सबने चिंघाड़ना शुरू किया और सब दाएं बाएं देखने लगे और उनमें से जो बुल एलिफेंट थे सबसे पहले तो वो भाग गए। उसके बाद मादाएं पीछे रही, वो अपने बच्चों को रेस्क्यू करते हुए वहाँ से निकले। कुछ देर बाद वहाँ बिल्कुल खाली हो गया और बिल्कुल शांति हो गई। ये तीनों जने एक जगह इकट्ठे हो गए। कहीं अगर हाथियों के झुंड ने हमला किया तो कैसे अपना बचाव करेंगे वो यह सोचने लगे। बहरहाल झुंड वहाँ से चला गया, ये लोग अपने डेस्टिनेशन की ओर चल पड़े। कुछ देर बाद ये बेजा हाई पहुँच गए गांव में। वहाँ झोपड़ियाँ बनी हुई थी, जो जंगल की झोपड़ियाँ होती हैं जिनमें लकड़ियों की दीवारें होती हैं, जिनमें घास फूस बंधी होती है और वही घास उनकी छतों पे भी डली होती है। तो डोनाल्ड कहते हैं कि वो वहाँ पहुँचे तो जो लोग थे, चाहे वो महिलाएं थी, पुरुष थे, उनके पास पहनने को कोई कपड़े नहीं थे, बल्कि अपने एक प्राइवेट पार्ट में उन्होंने एक लंगोट सा लगाया हुआ था, बाकी सारी बॉडी उनकी खुली हुई थी। यानी कि जंगल में जो आदिवासी जो लोग रहते हैं बेसिकली वो वही थे, लेकिन वो बोलते तमिल थे। तो डोनाल्ड ने कहा कि अगर वो सीधे बोलना शुरू करेंगे इन लोगों से तो शायद ये उतने कन्विंस ना हो या उनको एक्सेप्ट न करें, लिहाजा उन्होंने बायरा से कहा कि वो कन्वर्सेशन शुरू करें इनके साथ, बाद में डोनाल्ड ज्वाइन कर लेंगे क्योंकि वो इनकी भाषा तमिल समझते हैं। तो डोनाल्ड कहते हैं कि बायरा ने कन्वर्सेशन शुरू किया और कन्वर्सेशन ऐसा था कि उन्होंने कि उसने डोनाल्ड का महिमा मंडन शुरू किया कि ये बहुत बड़े शिकारी हैं, इन्होंने सैकड़ों की तादाद में Man-Eater टाइगर को मारा है, सैकड़ों की तादाद में पागल हाथियों को मारा है और भी कई जानवरों को मारा है। तो इनको ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है शिकार का। और यहाँ पर जो Man-Eater एक्टिव है ये उसको मार के आप लोगों की मदद करना चाहते हैं। तो डोनाल्ड कहते हैं कि वो जो चाहते थे वही इफ़ेक्ट लोगों पे हुआ, यानी कि जो बात बायरा ने कही उसका डिज़ायरेबल इफ़ेक्ट था, लोगों के चेहरों पे खुशी थी, लोग मुस्कुरा रहे थे, कुछ लोग हंस रहे थे। तो डोनाल्ड कहते हैं कि उस ज़माने में जब कोई बात होती थी या कोई भाषण होता था तो उसके बाद लोग वेस्टर्न कंट्रीज़ में ताली बजा के उसको एक्नॉलेज करते थे। तो यहाँ पर लोग ताली नहीं बजाते थे, बल्कि हंस के या मुस्कुरा के उन बातों का एक्नॉलेजमेंट देते थे जो उनसे कही गई है। तो यहाँ पर बायरा ने जो बात कही उस बात से लोग खुश थे, कन्विंस थे। तो ये डोनाल्ड को अच्छी लगी। अब उन्होंने कन्वर्सेशन शुरू किया। तो जैसे ही डोनाल्ड ने कन्वर्सेशन शुरू किया तो वो कहते हैं कि लोग एक्साइट होके सब बात करने लगे Man-Eater के बारे में। जब उन्होंने पूछा किसी ने Man-Eater को देखा है तो बहुत सारे लोग कहने लगे हाँ मैंने देखा है। उनमें से कई लोग ये कहने लगे कि वो मेल है और कई ये कहने लगे कि वो फीमेल है। कई लोग ये कहने लगे कि उसके सिर का जो डायमीटर है दो फीट है और कई लोग कहने लगे उसकी लंबाई बारह फीट है। तो तरह तरह की बातें आ रही थी। तो जाहिर था सारी बातें उनको कन्विंसिंग लग नहीं रही थी। तो डोनाल्ड कहते हैं कि उनमें से उस भीड़ में एक व्यक्ति था जो बैठा हुआ था और बड़ी सरकास्टिक हंसी के साथ वो इन लोग को देख रहा था, सुन रहा था। तो कुछ देर डोनाल्ड उनको उसको देखते रहे और इन लोगों को सुनते रहे। तो अभी इन लोगों में कंपटीशन चल रहा था कि कौन बोल सके, कौन पहले बोल सके। एक दूसरे को बोलने नहीं दे रहे थे और बिल्कुल एक तरह सा कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा था, कोई कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन उन्हें Man-Eater के बारे में नहीं मिल रही थी। तो इस व्यक्ति को जो बैठा हुआ था उसको इस सरकास्टिक वे में हंसते हुए, मुस्कुराते हुए उन्होंने देखा तो उससे पूछा कि क्या आप भी कुछ कहना चाहेंगे? तो उस व्यक्ति ने जवाब दिया कि पहले ये सारे मूर्ख जो चिल्ला रहे हैं ये चुप हो जाए, फिर मैं बोलूँगा। ये बेवकूफ़ हैं, कुछ भी बोले जा रहे हैं। टाइगर कोई फीमेल नहीं है और कोई इतना बड़ा नहीं है, उसके पास इनसे ज़्यादा दिमाग है और मेरे पास इनसे भी और टाइगर से भी ज़्यादा दिमाग है, इसलिए इनको बोलने दो पहले, फिर मैं बोलूँगा। वो व्यक्ति फिर चुप हो गया। तो कहते हैं उसका ये बोलना था, बाकी का क्राउड बिल्कुल चुप हो गया। उसके बाद इस व्यक्ति ने बोलना शुरू किया। वो कहने लगा बिल्कुल सरकास्टिक वे में, ये सब मूर्ख हैं, इनको कुछ पता नहीं है, इनके पास जानवर के बराबर दिमाग नहीं है। कहे जो टाइगर है वो बहुत चालाक है और वो कोई बहुत बड़ा टाइगर नहीं है, वो नॉर्मल साइज़ का टाइगर है और वो मेल टाइगर है। जब उसने ये सारी बातें की, टाइगर का डिस्क्रिप्शन दिया, तो डोनाल्ड कहते हैं कि मैंने क्रॉस क्वेश्चन किया, पूछा कि आपको कैसे पता कि टाइगर ऐसा है? तो तब उसने बताया कि कुछ दिन पहले वो पेड़ में चढ़ा हुआ था, दिन का टाइम था, तो इस इलाके में Man-Eater का आतंक है, इस डर से वो पेड़ में चढ़ के बैठा हुआ था। तो कुछ देर बाद उसने देखा कि एक टाइगर आके उसकी पेड़ के जड़ पे बैठ गया। तो उसने ऊपर से टहनी तोड़ के उस पर फेंकने की कोशिश की, उसे डराने की कोशिश की, टाइगर वहाँ से गया नहीं, बैठे रहा। क्या बहुत देर हो गई, जब गर्मी बढ़ने लग गई तो तब टाइगर वहाँ से गया, शायद पानी पीने के लिए गया होगा, लेकिन उसे ये लगा कि टाइगर गया नहीं है बल्कि छलावा कर रहा है, वो कुछ दूर जाके कहीं छिप जाएगा ताकि वो जैसी पेड़ से नीचे उतरेगा तो फिर उसको वो मारेगा, उसे लेके जाएगा। तो टाइगर के जाने के बाद भी वो कहता है कि मैं दो घंटे तक पेड़ में बैठा रहा। उसके कुछ देर बाद एक जंगली कुत्तों का झुंड आया जो एक जंगली हिरन का पीछा कर रहा था। तो उसी के पास में, पेड़ के पास में उसने, उन्होंने जंगली हिरन को पकड़ लिया और उसे मार के खाने लगे। जब वो इस तरह खाने में व्यस्त थे तो इस व्यक्ति को लगा कि उसका ये सही टाइम है पेड़ से नीचे उतरने का, क्योंकि जिस इलाके में इतने जंगली कुत्ते एक्टिव हों वहाँ टाइगर आने की कभी हिम्मत नहीं करेगा। लिहाजा वो पेड़ से उतरा। जंगली कुत्तों ने उसकी तरफ देखा, लेकिन कोई उन्होंने उसकी तरफ एग्रेसिव बिहेवियर नहीं दिखाया। लिहाजा पेड़ से उतर के चुपचाप घर चला आया। तो उसकी ये बात सुन के डोनाल्ड को लगा कि हाँ, प्रोबेबली इसकी बात में कुछ लॉजिक है। तो उसके बाद उन्होंने जाना कि इसका नाम लोटो है, और लोटो ने फिर आगे ये बताया कि ये टाइगर ऊपर जंगल में एक गुफा में रहता है। तो जब उससे उन्होंने पूछा कि जंगल में गुफा में कैसे रहता है, आपको कैसे पता, तो उसने बताया कि गुफा की ओर जाने वाले जो रास्ते हैं उन रास्तों पर उसने फ्रिक्वेंटली टाइगर के पैरों के निशान देखे, उस गुफा की तरफ जाते हुए भी और आते हुए भी। और उसके अलावा उस गुफा की लोकेशन कुछ ऐसी है जो बड़ी सिक्योर है, वहाँ पर रहकर कोई भी जानवर एक बहुत बड़ी एरिया को देख सकता है, यानी कि उस कमांडिंग पोजीशन पे एक टाइगर अपना घर बना सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और उसने साथ में ये भी बताया कि उस गुफा तक जाना आसान नहीं है, कोई भी जानवर या कोई भी इंसान उस गुफा तक अगर जाएगा तो ऊपर से टाइगर उसे पहले ही देख लेगा, लिहाजा ये बहुत ही ट्रिकी काम है।
तो उसकी ये बात सुन के और ये जितनी भी इंफॉर्मेशन अभी तक उनको मिल रही थी, ये सारी इन्फॉर्मेशन डोनाल्ड और उसके दो साथियों ने गैदर की। अब डोनाल्ड के साथ एक तीसरा व्यक्ति और हो गया था, जिसका नाम था लोटो। तो अब ये चार जनों का एक ग्रुप बन गया था और इन चार जनों ने साथ में मिलके अगले दिन की प्लानिंग शुरू की। डोनाल्ड कहते हैं कि आज वो सुबह पाँच बजे घर से चले थे और अभी तक उन्हें ये सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करने में, यहाँ पहुँचने में टाइम लग गया। शाम के पाँच बज चुके थे। लिहाजा आज शाम को उनके पास करने के लिए कुछ था नहीं। उन्होंने निश्चय किया कि अगले दिन सुबह वो अपना प्लान जो बना रखा है उसे एग्जीक्यूट करेंगे और अपने जो बेट्स हैं उनको स्पेसिफाइड लोकेशंस पे बांधेंगे और ये चार जने मिल के अपनी कार्रवाई अगले दिन से शुरू करेंगे। तो दोस्तों, ये था कहानी Mauler to Man-Eater का Part-1। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। जल्दी ही अगले पार्ट के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।